पती पतने के लिए सुप्रीम कोड और हाई कोड की तरब से 10 नैनियम निकल करा रहे हैं देखे बड़ी हेडलाइस न्यूज हाई कोड का बड़ा फेसला है पुनर विवाय साबित हुआ तो पहले पती की संपती पर विद्वा का हक खत्म हो जाएगा वहीं बड़ी कपर देखे कोड का बड़ा फेसला है पतने और बच्चे ही नहीं बलकि माता पीता का भी बेटी की आई पर पूरा पूरा हक है साथ देखे सुप्रीम कोड ने एक बड़ा फेसला सुनाया है जीवन साथी की परतिष्टा और करियर को खराब करना मानसिक करूरता के तैत अपराद माना जाएगा वही सुप्रीम कोड का एक और बड़ा फेसला गरेलू हिंसा पर निकल करा रहा है कि पती के किसी भी रिष्टेदार के गर में पतनी को रहने का पूरा पूरा हक है हाइकोट का भी एक बड़ा फैसला है की पती-पत्नी आपसी रजामंदी से तलाक ले सकते हैं वहीं सुप्रीम कोट ने एक ओर बड़ा फैसला सुनाया की बहु को है सास सशूर के गर में रहने का पूरा अधिकार इलाबाद आईकोट का बड़ा फैसला है कि बालिक पत्नी के साथ नहीं रह सकता है नाबालिक पती वह दिल्ली आईकोट ने भी बड़ा फैसला सुनाया कि गोदली ये बच्चे को भी गुजरा भता देना पिटा का दाईट तो होता है इस तरह के कई सारे नए नियम पती और पत्नी के लिए निकल करा रहे हैं जो हर एक साधी सुधा इंसान को जरूर जान लेने चाहिए दोस्तों अगर आपकी साधी हो चुकी हैं आप पती पत्नी के रिष्टे में बन चुके हैं तब तो आपको ये वीडियो पूरा जरूर देखना चाहिए और अगर आप कुवारे भी हैं आपके बड़े बईया की साधी हो चुकी है याँ भी कुवारे तो आज नहीं तो कल कभी न कभी तो आपकी साधी हो नहीं है तो इस वीडियो को ध्यान से एकदम पूरा लाश्ट तक देखते रहेगा क्यूंकि पती और पत्नी का जो रिस्ता होता ना उस रिस्ते को लेकर हमारे देश की सरवच्य अदालतों ने कुछ एसे नई कानून कादे और नई नियम मराएं ताकि गर ग्रेश्ती का जीवन आसान इसे चल सके तो लेट्स बिगिन बिना रायम विष्ट किये मैं आपको एक एकर करके थोड़े इन नियमों को विस्तार से बताऊंगा कुछ और नई नियम भी निकल करा रहे हैं जो एक आम आदमे के लिए आम नागरिक के लिए जानना जरूरी है चाहे आप महिला इस वीड पत्ने की साधी हुई होती हैं और एक दो साल में कई सारे पती की मौत हो जाती हैं या पत्नी विद्वा हो जाती हैं ऐसे परिस्तिती में कई बार ऐसा होता कि पत्नी दूसरे पती से साधी कर लेती हैं ठीक ना फिर वो पत्नी क्या करते कि उस दूसरे वाले पती की संपती पर भी अपना अधिकार जमाती हैं और जो पहले वाला पती मर चुका था उसकी जो संपती होती हैं उस पर भी अपना अधिकार जमाती हैं तो यहां पर हाइकोट ने बड़ा फेसला सुना दिया कि अगर पतनी ऐसी सिच्वेशन में यानि कि विद्वा होने के बाद दूसरी स पति पर उस महिला का कोई हक नहीं रहेगा ठीक ना तो ये एक महतुपन फैसला सुनाया है आई दिन समाज में इस तरह के मामले और दोकादरी की चीज़ें देखी जाती है तो इसी को लेकर अच्छा साथ ये अगला बड़ा अपडेट देखिए कि पतनी और बच्चे ही नही ये तो पेसे कर्च कर देता है लेकिन अपने मातापिता के लिए पेसे देने में उसको जोर आता है कर लोग तो अपने मातापिता को बुड़े होने पर रोटी भी नहीं देते हैं तो ऐसे लोगों के लिए कोट ने एक बड़ा फिसला सुनाया है कि पति की जो आई होती ना उतना ही हक माता पिता का भी होगा तो वे लोग आप ध्यान रखें जो ये सोचते हैं कि हमारी कमाई तो अपनी पत्नी और बच्चों के लिए हम तो इनके लिए कमा रहे हैं तो आपको आपके माता पिता ने इतने साल बड़ा किया और आपको कमाने लाइक बनाया इसका कोई मतलब सेंसे नहीं निकला फिर आपके माधापिता पागल होंगे जो आपको इतना बड़ा करके मतलब अपने पेरों पर खड़ा करके आपको साधी कराके कमा खाने लाइक बनाते हैं और उसके बाद आप अपने माधापिता से दूर लोकर के पत्नी और बच्चों को पैसे देना सुरू कर देते हैं तो ये अब नहीं चलेगा ठीक ना वाकर में कोड का अच्छा फैसला है और अगला आप बेड़ देखिए आप सुप्रिम कोड ने ये भी बड़ा फैसला सुनाया कि जीवन साथी के प्रतिष्टा और करियर को खराब करना एक मानसिक करूरता के तायत अपराद माना जाएगा बहुत बार ऐसा होता कि पत्नी अगर पढ़ाई बगरा कर रही होती हैं बीच में उनकी साथी हो जाती हैं तो कई लोग ऐसे पत्ति होते हैं जो अपनी पत्नी के पढ़ाई को फिर बीच में ही चुड़ा द कि पती के किसी भी रिष्टेदार के गर में पत्नी को रहने का हग है। अगले बड़ी कबर देखिए। आपको बताओगा समाज में बहुत सारे रिष्टे ऐसे होते हैं जिसमें पती की उम्र कम होती हैं जिबके पत्नी की उम्र ज्यादा होती हैं। पत्नी बड़ी होती हैं लेकिन कई केस ऐसे भी होते हैं जहां पत्नी चोटा होता पत्नी बड़ी होती हैं। जब तक पती नाबालिक रहेगा पती 18 साल का नहीं हो जाता तब तक वो चाहे तो अपनी पत्नी को साथ नहीं रख सकता हैं। तब तक तो वो किसी लड़के लड़की को गोध ले लेते हैं ठीक है फिर वो बड़ा हो जाता है ठीक है मान लिया दो तिन साल उसको गोध भी रखा फिर उनके भी भगवान की करिपा से बच्चे बच्ची हो गए हैं। तब क्या करते हैं बहुत से लोग हालां की सभी के लिए मैं नहीं करा हूँ लेकिन बहुत से लोग जोते हैं अपनी खुद की पैदा होने वाले उलाद में और वो गोध लिये बच्चे में फर्क समझने लग जाते हैं। अपने बच्चे को गुजारा बता देने के एक मामले में अदालत निर्देश दिये कि प्रतिवादी पिता को अपने गोध लिये बच्चे को भी गुजारा बता देना होगा। उटाओ के चलते एक दूसरे के बीच होने वाले मिस अंडरस्टेंडिंग के चलते अलग-अलग रहने लग जाते हैं। फिर कई पती क्या कहते हैं कि मैं तो अपनी पत्नी पत्ने के लिए गुजारा बता दे सकता हूँ क्योंकि बच्चा तो पत्नी ने गोध लिया था तो उसके लिए नहीं दूँगा। तो चाहे पत्नी ने बच्चा गोध लिया चाहे उसकी खोद की पेदाईस हो ठीका ना बच्चों के लिए भी गुजारा बता देना पती की जिम्मदारी होगी पती का दाई तो होगा क्योंकि एक पिता होने के नाते उसको अपनी ये responsibility पूरी करनी पड़ेगी ये भी एक हा गुबार वालों के साथ शेयर भी करना ताकि समाज में जो कुछ ऐसे गलत लोग हैं उन तक भी ये महतुपूर्ण संदेश पहुचना चाहिए और सही लोगों को भी एक बार फिर से इनको revise कर लिना चाहिए ताकि उनके रिमाक में कभी गलत फहम या पेदा ही ना हो यह important जानकरी शेयर जरूर करना वीडियो को लाइक करना शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ Facebook और WhatsApp पर और हाँ आप हमारे चैनल DLS News को सस्क्राइब करके बेल आइकोन भी जरूर दबादेना ताकि आपको आने वाले भईशे के इसी तरके काम के वीडियो तुरंत आपके मुबाइल पर मिलते रहेंगी रोजानकी मुक्य समाचार और बड़ी कबरे भी हम आपको DLS News के उपर बताते हैं तो सस्क्राइब करके बेल आइकोन दबादेना ओके खयाल रखना आप अपने आपका अपने परिवार का भी और बाकि हम प्रे करते हैं आपका और आपकी पत पतनी का बीच का रिस्ता हमेशा के लिए अच्छा रहें यही मारी प्रातना है वीडियो को लाइक शेयर कर देना थेंक्यू टेकर गुडबाई जय हिंद जय बारत वंदे मात्रम